Hello everyone, welcome to my classes. आज की इस classes में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ non के बारे में. और आज की जो वीडियो हैं बहुत ही requested वीडियो है. इसको generally मैं अपने classes में कहानी के माध्यां से बच्चों को समझाता हूँ जिसका फायदा ये होता है, इस टॉपिक को बहुत ही असानी से वो समझ पाते हैं. और जितने भी जो जो छोटे छोटे मिस्टेक होते हैं, वो उनसे नहीं होते हैं. तो I hope इसका फायदा आप लोगों को भी होगा. ये गाउं है, एक वेक्ती है, एक गोट है, एक बकरा है और एक छोटा सा बच्चा है. कहानी कुछ इस प्रकार है, एक छोटा सा गाउं होता है, उस गाउं में एक वेक्ती था. यह बेगती पेसे से कसाई था और सोचता है क्यों न इस होली पास आने वाली रहती इस होली मैं कुछ पकरे ले आउं जिसको बेच कर बहुत दिर्शारे धन कमाऊं ऐसा सोचकर वो चला जाता है मारकेट और मारकेट से ले आता है एक बखरा बकरा लाने के बाद वो घर में बान देता है और चला जाता है कहीं बाहर कुछ समय बाद जब वो अपने घर आता है तो उसका बेटा पुछता है पापा पापा की ये क्या है घर में बंधा हुआ है ये क्या है तो उसके पापा बोलते हैं बेटा ये एक बकरा है कुछ समय बित्ता है उसके बाद फिर से उसका बेटा पुछता है पापा पापा ये क्या है तो उसके पापा बोलते हैं ये एक बगरा है फिर कुछ समय बित्ता है उसके बाद फिर से पुछ देते हैं वैसी तो ऐसे कई बार पूछते हैं उसके पापा हो जाते हैं परशान आप लोग भी जर्नली पापा से ममे से ऐसा पूछते हैं तो वो भी परशान हो जाते हैं तो इनके पापा जवाब देते हैं बेटा ये इसका नाम क्यों करन क्यों न कर दिया जाए जिससे बार बार पूछने के जवरा थी ना पड़े तो उसके पापा इसका नाम करन कर देते हैं और नाम करन करने के बाद बोल देते हैं इसका नाम है टूमू क्या नाम है टूमू अब उसके बाद उसका बेटा दुबारा नहीं पूछता है ठिक क्योंकि उसको मालूम चल गया इसका क्या नाम है टोमू इसके बाद कहानी में कुछ ऐसा होता है जिसको सोच के बहुत ही अचमीथ होगा क्या होता है और होली का तिवहार बचा रहता है दो दिन दो दिन बचा रहता है तो सोचता है क्यों ना आज मैं इसे काड़ दू और काटने के बाद मार्केट में बेचा हूं क्योंकि होली कितने दिन बचे हैं और काट के जैसे ही अपने थैले में इस material को ले के बाहा लिकलने वाला रहता है, वैसे हैं उसके घर में कोई knock knock करता है, खटखट आता है, तो ये सोचता है, जर्नली इस वक्त तो मेरे घर में कोई नहीं आता है, फिर आज कोई आ गया? बहुत सोचता है, अभी तो कोई आता नहीं है, लेकिन मेरे यहां कोई आ गया? तो क्या करता है अपने घर में एक छोटी सी खिडकी होती है, उस खिडकी में जहांकता है और जहांके देखता है कि कौन है, तो क्या देखता है बाहर में बहुत धेड़ सारे बकरिया बकरे जुन में खड़े होते हैं काफे धेड़ सारे जिसको देखकर बहुत ही आश्यर हो जाता है तो आप लोगों को मैं बता दू ये बकरी बकरिया कोन होती है इनकी फैमिली होती है, उनको मालूम रहता है कि कोई वेक्ति है जिसको टोमो ने ले गया है और उसे काटने वाला है, ठीक है, मारने वाला है, ये पता चल जाता है, इसलिए उनकी सारी फैमिलिया इनके घर में आ जाती है और आने के बाद इनको बचाने के लिए कोशिस करती ह तो जो वेक्ति होता है इनके सारे भीड को देखकर बहुत ही भैवित हो जाता है और भैवित होने के कारण वो घर पर ही बैठा रहता है अब ऐसे करते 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 पूरी राध गुजर जाती है और जैसे आधी राध होती है राद गुजरने से पहले लगबग बारा बजा रहता है अब उस समय उस वेक्ति को भूक लग जाता है अब वो क्या करता है चुकि इसको वो तो काट लिया रहता है और काटने के बाद इसमें से थोड़ा सा मेट लेकर एक कढ़ाई में डाल कर अपने लिए मीट बनाता है ठिक मीट बनाता है खाता है और सो जाता है ऐसे करते करते पूरे राद बिच जाती है सबेरे देखता है तो बाहर कोई नहीं रहता अब भाई कितने समय तक वो जानवर बैठे रहते अंध में वो चले जाते हैं महां से अरिवेक्ती क्या करता है जितनी भी मीट होते हैं सब को ले जाके मार्केट में बेशता है और खुब धर सारे पैसे कमा लेता है ये थी कहानी अज कहानी को इस टॉपिक से कैसे लिंक करें तो इस चीच को आप लोग दिहान से समझेगा कैसे करें तो देखिए सबसे पहले में आप लोगों को बता दू कौन क्या क्या है देखिए ये है क्या ये ये गोट है हाँ ना गोट गोट मतलब बकरी ये क्या है विलेज है ये क्या है एक विक्ती है और ये क्या है उसका बेटा है वो आया है लड़का है तो यह चीज को देखिए हम कैसे रिलेट करते हैं सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दू नाउन क्या होता है तो आप लोगों ने बज़पन से पढ़ते आया होगा नाउन इस दा नेम आप एनी पर्शन प्लेस और थे नाउन किसी वेक्ति वस्तो इस्तान या किसी का भी नाम हो सकता है यह पूस्तक की ग्यान है अब आप लोगों को कैसे रखना है याद दूनिया की हर चीज नाउन होती है जिसको आप छू सकते हैं महसूस कर सकते हैं देख सकते हैं उस सारे नाउन है जैसे मैं आप लोगों को बोलूँ ये क्या है पेन है ना ये पता है इसको मैं छू सकता हूँ देख सकता हूँ ना बिलनास क्या बोलेंगे सर नाउन है ये क्या चीज़ है बोड है ना इस बोड को मैं देख सकता हूँ छू सकता हूँ तो ये क्या है ये भी नाउन है मैं आप देख सकते हैं मुझे तो मैं भी क्या हूं तो दुनिया के हर चीज नाउन है अब इस नाउन को बहुत ही असानी से समझ सके इसलिए अलग-अलग भागों में बाढ़ दिया गया है तो जो नाउन के प्रकार होते हैं वो पांच प्रकार के तो कौन-कौन से नाउन तो देखी प्रापर नाउन किसी भी वेक्ति का हम जब नाम करन करते हैं आप लोगों ने देखा होगा बचपन में आप लोगों का नाम भी आपके ममी पापा ने किया होगा प्रापर किसी तरीके से है ना प्रापर विधी विधान से आपका नाम करन हुआ होगा तो आप लोग इस वेक्ति का नाम रख देता हूँ मैं मूनू ठीक तो देखी मूनू क्या हो जाएगा आपका प्रॉपर नाम कैसे किसी वेक्ति का क्या नाम है मूनू मूनू क्या हो जाएगा प्रॉपर नाम मूनू सोनू इना मीना रीना इस सारे क्या है आपके किसी ने किसी वेक्ति के ना तो इस सारे नाम क्या कहलाएंगे आपके प्रॉपर नाम जैसे मैंने बोला भी यह क्या है गोट है गोट का क्या नाम रख दिया मैंने टूमू तो टूमू क्या होगे आपका कौन सा नाम कहलाएगा टूमू कहलाएगा आपका प्रॉपर नाम तो आप लोगों गयाद रखना ह किसी का भी नाम हो ठीक है जैसे आप लोगोंने सुना होगा डॉक्स के नाम होते हैं हाला मोती कैट्से के भी नाम होते हैं तो सारे जितने भी नाम हो चाहे किसी के भी नाम हो जैसे मैं बोलो ताज महल ताज महल कौन से नावन होगा proper noun क्योंकि एक इमारत का क्या नाम है ताज में है किसी भी इस्थान का नाम जैसे मैं बोलो city बिलासपूर, रायपूर, दूर्ग ये क्या है एक city के नाम है तो नाम है ना तो कौन से noun होंगे आपके proper noun तो ये चीज़े आप लोगों को समझ में आ गई होगे अब हम बात करते हैं common noun ऐसा noun या ऐसे noun का सब्द जिससे हमें common चीज़े पता चले जैसे मैं आप लोगों से बोलू गोट मैंने एक गोट देखा तो उससे ये नहीं पता चल रहा है कि कौन सी गोट गोट क्या हो गया एक common work हो गया किसी एक work का है जैसे मैंने बोला pain ठीक है pains आपको पता चल रहा है कि कौन सा pain नहीं पता चल रहा है मैं आप लोगों से बोलू उस वेक्ति को बुला के लाओ तो आप बोलो कोन से वेक्ति वहाँ तो कई लोग खड़े है क्यों क्योंकि वो क्या हो गया एक common word हो गया तो जैसे जितने भी ऐसे जितने भी आपके common word है सारे आपके common noun के लाते है क्या क्या चीज़े आ सकती है तो देखी गोट कौन से noun होगा आपका जल्दी बताइए तो गोट हो जाएगा आपका common noun में उस वेक्ति को बुलाकि लाओ यह क्या हो जाएगा आपका common noun ठीक उस लड़के को बुला कि लाओ लड़का क्या हो जाएगा आपका common noun मतलब boy boy कुन से noun हुआ common noun तो कोई भी चीज़े जैसे table है खुरसी है पंखा है मैं आपसे बोलू उस टेबल को ठाक लाओ उसके बाद बात करते हैं मैंने बताया था इसमें का जो मीठ है है इसको पकाया गया था तो यह चीजे क्या है यह मीठ है और मीठ हम जब भी खरिते हैं आप लोगों को टिप से याद रखने है जब भी हम मीठ खरिते हैं तो कैसे खरिते हैं तौल के खरिते हैं तो ऐसी कोई भी वस्तू जिसका नाप तौल किया जा सकता है वो कौन से नाप तौल के लाएगा आपक मीट, मीट को हम नाप तौल के खरीते हैं, सुगर, ओल, इसको भी आप क्या करते हैं, मिल्क, मिल्क जब आप लेते हैं, तो कैसे लेते हैं, नाप के ही लेते हैं, तौल के ही लेते हैं, लिटर्स में लेते हैं, उसे प्रकार आप सक्कर हैं, या जो भी मटेरियल हैं, गोल्ड ह आपको ऐसे बोलते हैं क्या, मुझे एक gold चाहिए, नहीं, आप क्या बोलेंगे, मुझे इतने gram gold चाहिए, इतने gram silver चाहिए, तो gold है, silver है, ये सारे आपके क्या कहलाएंगे, material law, उसके बाद बज गया collective law, देखे, collect to, सब्द को ध्यान दिजिया, collect to, collective मतलब collection पर work, ठीक है, collection प दिखान दो, collection क्या होता है, हम लोग जर्नली बोलते हैं, कि सर मेरे पास, मेरे बहुत धेर सारे पेन का collection है, उस collection में होता क्या है, same work के बहुत धेर सारे चीज़े होते हैं, मतलब एक group होता है, ठीक है, तो जहां पर collection, group, ऐसे सब्दाएं, वो सारे आपके, क्या कहलाएंगे या आपके collective non कहलेंगे, जैसे मैं आप लेको से बोलू, pupil, pupil मतलब क्या होता है, लोग, और लोग में एक से ज़्यादा होंगे न, एक से ज़्यादा लोग होते हैं, तो वो क्या कहलाएंगे आपके, collective non, उसी प्रकार में बोलू, family, family सब्दे से क्या पता चलता है, family में एक लोग होते हैं, नहीं, एक से ज़्यादा होते हैं, उसमें member आप, जित्ते भी होते हैं, जो members होते हैं, member आप, home के, या फिर किसी के भी हो, तो उसमें क्या होते हैं, एक से ज़्यादा लोग होते हैं, वो भी आपका क्या कहलाएगा, आपका, collective non, तो family word क्या होगे, आपका, collective आर्मी, क्राउड, मतलब क्या होता है भीड, यह सारे भी आपके क्या कहलेंगे, तो ऐसे वे सारे सब जिससे किसी ने किसी ग्रूप का, कलेक्षन का पता चले, वो सब आपके कहलाते हैं कलेक्ट इउनाउ, इसके अलावा जो भी चीज़े बज गई, क्या क्या चीजे बज गई जैसे यहां करें चीखी आप लोगों ने देखा मिट जब बनाया जा रहा था तो मिट जब बनाया जाएगा तो कुछ ने कुछ उसमें गंध आएगी या खुसबू आएगी तो उससे क्या पता चलता है वो सारे जिससे किसी भाव का या किसी सुग या कोई भी चीज़े ऐसे पता चले वो सारे आपके कहलाते हैं अब स्टेक नाउन तो देखे एक बार फिर से में रिवाइस करता हूं आप ध्यान देजेगा प्रॉपर नाउन प्रॉपर नाउन को आपके पहचानेंगे किसी का भी प्रॉपर तरीके से विधी विदान से ना कोन से नाउन हुआ शीटी गॉमन वर्ड हflower हिए यह सीटी जा रहा हूं पता चल रहां किया warrant नहीं तो सीटी कहन से शीटी आपका कॉमान नाउन बट मैंने बॉला बिलासपूर सीटी कहन से नाउन हुआ आपका हो जाईगा प्रॉपर नाउन राइपूर राइपूर कॉन स नावन होगा मैं ये रिवर गूमने जा रहा हूं तो रिवर क्या है आपका common word है तो रिवर कहला जाएगा आपका common noun उसी प्रकार material noun ऐसी कोई भी चीज़ जिसको हम नापके तौल के लेते हैं या जिसका हम major mind करते हैं उसारे क्या है आपके कहलाएंगे material जैसे है meat है gold है silver है sugar ह सबको आप क्या कर रहे है तौल के ले रहे है तो सारे आपके क्या कहलाएंगे आपके material नावन इसके अलावा collective noun में आपके इस पेसली दिखिए people हो गया है ठीक है people नहीं sorry family हो जाएगा family के अलावा और क्या हो सकते है crowd ठीक बेड बेड में भी एक से ज़्यादा लोग होते ह आर्मी में एक से ज्जादा लोग होते हैं उसको आर्मी बोलते हैं तो ऐसी कोई भी collection या शमूँ या आप कोई भी गुच्छा भी बोलें ठीक है जैसे हम लोग चावी रिंग का गुच्छा तो आभी क्या है गुच्छा भी है collection है group है वो भी आपके क्या कहलाएंगे तो ऐ कोई ऐसे वर्ड जिससे किसी भाव का या किसी चीज का क्या हो रहा है हमें बोध हो रहा है मैसूस हो रहा है वह सारे सद्ध आपके कहलाते हैं अपस्टेक नावन जैसे लाफ हसना हसना कौन सा नावन होगा यह होगा आपका अपस्टेक नावन खुजबू कौन सा नावन होग ठीक इमानदार इमानदार भी आपका हुआ ना कौन सा नाम हुआ आप स्टेक नाम तो यह सारे नावन आप लोगों को I hope आप लोगों ने इस जिसको समझा होगा इसके बाद हम देखेंगे कि कुछ नावन से जिसके बहुत ही important छोटे सा रोल्स होते हैं वो आपको मैं next वीडियो में बताऊँगा तो यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग मुझे comment करके बताएगा कुछ छोटा सा रोल्स है उस रोल्स को आप फॉलो करेंगे तो इसके जो आप लोगों ने जो इस वीडियो में सिखा वो आपका बिलकुल परफेक्ट हो जाएगा तो क्या आप लोगों के लिए मैं वो वीडियो बनाऊँ comment करके आप मुझे जरूर बताएगा ठीक है थैंक यू